नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, India ने SFDR technology का Test किया है, यानी कि solid fuel ducted ramjet technology. ये एक प्रोपल्शन टेक्नोलॉजी है और इसके सफल होने के बाद में हम long range air to air missile को बना पाएंगे, जिसकी रेंज साढ़े तीन सौ किलोमीटर से ज़्यादा भी हो सकती है। तो आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, डीआरडीओ ने आज चौथी बार सॉलिड फ्यूल डक्टेड रैमजेट यानी SFDR technology का Test किया एक डेमोन्स्ट्रेशन के साथ में, जिसमें फ्लाइट भी दिखाई गई। तो इस टेक्नोलॉजी के डेवलप होने के बाद में India अपनी long range air to air missile बना सकता है, जिसे हम अस्त्रा थ्री का नाम भी देते हैं। और ये वही कैपेबिलिटी होगी जो एमबीडीए की मिटियोर मिसाइल के अंदर है, जिसका इस्तेमाल हमारी air force Rafale fighter jet के साथ में कर रही है। इसका लास्ट Test हमने मार्च मंथ के अंदर इसी साल किया था, जिसमें डीआरडीओ ने कहा था कि इससे कई टेक्नोलॉजीज और सब सिस्टम प्रूव हुए हैं, जिसमें ग्राउंड बूस्टर मोटर और नोजल लेस मोटर भी शामिल थी। और अब डीआरडीओ को एक टेक्नोलॉजिकल एडवांटेज मिला है, जिससे यह long range air to air missile आसानी से डेवलप कर सकती है। और अभी तक की बात करें तो ये टेक्नोलॉजी कुछ ही देशों के पास अवेलेबल है, जिसमें अब India भी शामिल हो गया है। इस Test के दौरान नोजल लेस बूस्टर ने गति प्रोवाइड की इसे रैमजेट ऑपरेशन के लिए मैक नंबर तक पहुंचने के लिए। अभी India अस्त्रा के मार्क टू वर्जन के ऊपर काम कर रहा है, जिसकी रेंज 160 किलोमीटर होगी। और जहां तक SFDR propulsion system की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर मिसाइल की परफॉर्मेंस टर्मिनल फेज के अंदर देखी जाती है टारगेट के खिलाफ। और मिटियोर मिसाइल भी रैमजेट प्रोपल्शन पर डिपेंड करती है, स्पेशली मैनूवर करने के लिए उसे ज़्यादा एनर्जी चाहिए होती है जब वह एंड गेम के अंदर होती है। और रैमजेट मोटर ही है जो मिटियोर मिसाइल को सारा थ्रस्ट प्रोवाइड करती है टारगेट को इंटरसेप्ट करने के लिए और साथ ही नो एस्केप जोन को क्रिएट करने के लिए। हालांकि हमारा अस्त्रा टू को लेकर प्लान ये है कि इसकी परफॉर्मेंस एमबीडीए की मिटियोर मिसाइल के जैसी ही होगी, लेकिन SFDR technology आने के बाद में ये उसे भी सरपास कर जाएगी। धन्यवाद, जय हिंद।